क्या हाल चल रहे हैं क्रिप्टो बाज़ार के, बिटकॉइन के बात करेंगे और क्या मार्केट के अंदर अपडेट्स आ रही हैं उनकी भी बात करेंगे। अक्टूबर मंथ आप देख रहे हो, अक्टूबर मंथ की कैंडल अब तक की कहीं ना कहीं जो जनवरी मंथ जैसी कैंडल थी, है ना, उससे भी कहीं ना कहीं थोड़ी सी बड़ी हो गई है, क्योंकि अगर हम जनवरी मंथ की भी देखेंगे, जनवरी मंथ की कैंडल और यहाँ पे जो लेवल आए थे सोलह हज़ार चार सौ से ट्वेंटी थ्री थाउजेंड डॉलर तक आए थे, यानी तकरीबन तकरीबन आठ हज़ार डॉलर का। लेकिन अक्टूबर में अगर हम देखें यहाँ पे तो छब्बीस हज़ार पाँच सौ से पैंतीस हज़ार दो सौ अस्सी, आप यूँ समझ लो तकरीबन तकरीबन नौ हज़ार का आंकड़ा। और अब तक का बहुत बड़ा मंथ, इस साल का बड़ा मंथ अगर हम देखें, जनवरी तो था ही, लेकिन जनवरी को भी पीछे छोड़ दिया है। अक्टूबर अभी तक कहीं ना कहीं बड़ा मंथ हो चुका है। और आज है अट्ठाईस अक्टूबर, ठीक है, तीन दिन रह चुके हैं, थोड़ा सा आपको यहाँ पे ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। कल है संडे, संडे के बाद क्या आती है, वीकली क्लोजिंग आती है, है ना। उसके बाद शुरू हो जाएगा नेक्स्ट वीक, ठीक है। नेक्स्ट वीक क्या होगा, तीस, इकतीस और एक तारीख की जो मॉर्निंग रहेगी उसमें हमको क्या मिलेगी, एक तारीख की मॉर्निंग को मंथली क्लोजिंग। मतलब ये जो कैंडल है ये वाली अक्टूबर मंथ की, ये क्लोज हो जाएगी। और सिर्फ तीन दिन है मंथली क्लोजिंग में, एक दिन है यहाँ पे वीकली क्लोजिंग में। और मंथली क्लोजिंग के साथ साथ एक गिफ्ट सरप्राइज पहले ही दिन नवंबर के मिलेगा हमको, क्या मिलेगा, एफ ओ एम सी का अपडेट। जी हाँ, नवंबर फर्स्ट नवंबर को एफ ओ एम सी का डिसीजन आने वाला रात को, और थोड़ा तैयार रहिएगा, जो भी आएगा एफ ओ एम सी का तो हम आपको अपडेट करेंगे। Telegram Channel आप ज्वाइन कर लीजिए। तो अगले चार दिन वॉलेटाइल वाले रहेंगे, थोड़ा सा आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। क्यों रहेंगे, क्योंकि बता दिया मैंने आपको, वीकली क्लोजिंग है, मंथली क्लोजिंग है और एफ ओ एम सी है। तो ये सब क्या करेंगे, मार्केट को पंप डंप करेंगे, पहले ही गेम हो सकता है, लिक्विडेशन हो सकते हैं, तो थोड़ा सा इसका ध्यान रखिएगा। अभी थर्टी फोर थाउजेंड का लेवल मेंटेन कर रखा है बिटकॉइन ने। तो सबसे पहले हम बात करेंगे सोलाना के बारे में। VanEck predict a ten thousand six hundred percent Solana price rally by twenty thirty, दो हज़ार तीस तक। The report also delve into a potential scenario where Solana become the first blockchain to accommodate application with over hundred million user. अब जो भी यहाँ पे रीज़न दिया गया प्रेडिक्शन का, ठीक है, वो सिर्फ टाइम बताएगा, लेकिन दस हज़ार परसेंट वैनिक की जहाँ तक मैं बात करता हूँ, बिटकॉइन स्पॉट ई टी एफ कंपनीज़ में नाम आता है वैनिक का भी, और दस हज़ार परसेंट प्राइस बढ़ जाएंगे अगर आप सोलाना को होल्ड करते हैं छः साल। ये कौन कह रहा है, वैनिक। प्राइस पहुंच जाएगा तो कहाँ पहुंच जाएगा, अभी थर्टी वन डॉलर पे है, तो मतलब तीन हज़ार दो सौ ग्यारह डॉलर के करीब लेवल पहुंच जाएंगे वैनिक के आज से सिक्स ईयर्स बाद। नेक्स्ट अपडेट आ रही है शिबा इनु को लेके। Is Shiba Inu going to witness a significant rally, are the whales pointing toward something major? तो यहाँ पे वेल्स के मूवमेंट हो रहे हैं लगातार शिबा इनु को लेकर। और शिबा इनु के नेटवर्क के ऊपर अगर मैं पिछले एक महीने की बात करूँ, वेल्स की एक्टिविटी बड़ी है, ट्रिलियंस में मूवमेंट हुए हैं। और जब ऐसे मूवमेंट होते हैं तो देर सवेर प्राइस पे रिजल्ट दिखता है, ठीक है। अभी तक नहीं दिख पाया है, लेकिन जल्दी दिखने के चांसेस हैं। Shiba Inu witness a four hundred and ninety three percent growth in single day transactions. तो कंटिन्यू वेल्स एक्टिविटी अपनी हाई लेके चल रही है शिबा इनु को लेके। And Shiba Inu official wants crypto exchange crypto dot com to support the Shibarium blockchain. और शिबा इनु की टीम, शिबा इनु भी चाहता है कि शिबेरियम को Support करे कौन, क्रिप्टो डॉट कॉम। एक तो वेल्स की एक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा है और दूसरा यहाँ पे क्रिप्टो डॉट कॉम से Support मांगा गया है शिबेरियम के लिए। नेक्स्ट अपडेट आ रही है, fresh whale bought huge amount of token on Binance, become one of the biggest holder of this altcoin. तो a newly created crypto currency whale है और किस कॉइन को खरीद रही है, purchased a large amount of token from the from this altcoin on Binance. तो बिल्कुल एक ऐसे कॉइन को खरीदा जा रहा है जो पिछले एक दो महीने में आप चार्ट उठा के देखेंगे थोड़ा करेक्शन अभी चल रहा है, लेकिन प्राइस बहुत अच्छा बढ़ा था यूनिफाई का। यूनिफाई प्रोटोकॉल बहुत अच्छा पंप हुआ था और इसी को ही ख़रीदा जा रहा है। ये शॉर्ट एड्रेस है यहाँ पे वॉलेट का। और whale collected one lakh ninety thousand UniFi equivalent to one point six million dollar at price of eight point five dollar per token. अब जब वेल खरीद रही है तो कुछ ना कुछ रीज़न है, तो उम्मीद है कि जल्दी प्राइस बढ़ सकता है इस कॉइन का। थोड़ा सा रिसर्च कीजिए और नज़र बना के रखिए। नेक्स्ट अपडेट आ रहा है, कुछ वेल्स, वेल्स का मूवमेंट हो रहा है, किसको लेके, क्यू एन टी कॉइन को लेके। क्वांट की जहाँ तक मैं बात करता हूँ, ज़्यादा कोई मूवमेंट नहीं है अभी। कितने क्वांट हैं, one lakh ninety three thousand, दो लाख के करीब हैं, जिसकी वैल्यू बीस मिलियन डॉलर की है। ये थोड़ा अननोन वॉलेट से अननोन वॉलेट में गए हैं, मतलब मूवमेंट हुआ है क्वांट को लेके। और थोड़ा मूवमेंट यहाँ पे Chainlink को भी देखने को मिला है। Chainlink कितनी है, six lakh ninety one thousand Chainlink है। और Chainlink का प्राइस पिछले वीक काफ़ी अच्छा बढ़ा है, मतलब आठ दस दिन की अगर बात कर लें तो कितने हैं, सात लाख Chainlink हैं और seven point seven million dollar के हैं यहाँ पे। और कितने यहाँ पे जो ट्रांसफ़र हुआ है ये वॉलेट टू Binance में गए हैं।
नेक्स्ट हम बात करेंगे फ्लॉकी इनू के बारे में। बहुत अच्छा पंप हुआ है फ्लॉकी इनू 160 170 परसेंट और Floki Inu sister token TokenFi is now live and tradable. तो कल ही अनाउंसमेंट कर दिया था, लेकिन अब जो है यहाँ पे टोकन फाई अवेलेबल हो गया, यानी टोकन जो नाम ही टोकन है फ्लॉकी इनू के इस कॉइन का, कहाँ अवेलेबल हो गया है? Floki sister token TokenFi with the ticker token is now live on Uniswap and PancakeSwap. धीरे धीरे बहुत सारी एक्सचेंजेस भी लिस्ट कर सकती हैं टोकन फाई को। तो अभी तो नया नया आया है, थोड़ा वेट करेंगे टोकन फाई का, ठीक है। लेकिन यूनिस्वैप और पैनकेक स्वैप ने ज़रूर लिस्ट कर दिया है फ्लॉकी इनू के नए कॉइन को। लास्ट एंड फाइनल अपडेट है पेपे को लेके। पेपे पिछले आठ दस दिन में भी डबल हो चुका है। दूसरा पेपे टू वो चार सौ पाँच सौ परसेंट पंप हो चुका है। और ऐसे में आ, कुछ घंटे पहले अगर आप देखोगे यहाँ पे 28 अक्टूबर कितने Trillion है, 6.2 Trillion पेपे 7 मिलियन डॉलर के ये ट्रांसफ़र किए गए हैं Binance से अननोन वॉलेट में। बहुत बड़ा ह्यूज नंबर है 6.2 Trillion. 6.9 Trillion की अभी बर्निंग की थी पेपे ने, इतने टोकन बर्न किए थे और अभी जो है 6.2 Trillion पेपे ही निकल गए हैं 7 मिलियन डॉलर के Binance से अननोन वॉलेट में। तो आज की इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। किसी भी क्रिप्टो में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो रिसर्च करें, वो बहुत ज़रूरी होती है। और नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम एक्स के लिंक हैं, ज्वाइन नहीं किया तो कर लेना। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।